आप सभी दर्शकों को शालिनी सिंह का नमस्कार। आप देख रहे हैं NCERT का लाइव फ़ोन इन कार्यक्रम स्वयं प्रभा के किशोर मंच चैनल पर, और साथ ही ये कार्यक्रम आप लाइव देखते हैं NCERT के official YouTube channel NCERT official पर भी। वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो बादल गरजो। उत्साह और उमंग से भरी ये पंक्तियाँ उसी उत्साह कविता से ली गई हैं जिसे महान कवि, उपन्यासकार, निबंधकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने अपने बड़े ही खूबसूरत शब्दों में पिरोया है। यूँ तो निराला जी ने अपनी लेखनी के माध्यम से हिंदी साहित्य को बहुत कुछ दिया है, लेकिन यहाँ समय की सीमा को ध्यान में रखते हुए आज हम उनकी दो कविताओं के विषय पर चर्चा करेंगे। कविताएँ हैं उत्साह और अट नहीं रही है। ये आज भाग दो है। भाग एक में हमने इस विषय पर चर्चा पहले भी की है, कुछ अंश उसके शेष रह गए थे, आज उन्हीं पर चर्चा होगी। आइए चर्चा में आज जो हमारे साथ मेहमान भागीदार हैं उनका स्वागत करते हैं। हमारे साथ हैं Dr. Pramod Kumar Dubey, प्रोफेसर हिंदी भाषा शिक्षा विभाग NCERT नई दिल्ली से। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
इससे पहले कि हम इन दो कविताओं की खूबसूरत कविताओं के विषय पर चर्चा करें, मैं चाहूँगी कि हमारे महान कवि निराला जी के विषय पर, उनके महान व्यक्तित्व पर आप थोड़ा सा प्रकाश डालें।
महाकवि निराला सिर्फ कविताओं में ही नहीं, अपने निजी व्यक्तित्व में भी एक विराट विभूति थे।
जी।
विभूति शब्द मैं कहना चाहता हूँ, क्योंकि हिंदी में उस ऊंचाई का कवि व्यक्तित्व के साथ काव्य लिखना एक बात होती है और स्वयं एक कवि का अपना निजी व्यक्तित्व होता है,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
ये दुर्लभ है और निराला जी उसके मूर्तमान रूप थे।
जी।
कितनी किंवदंतियाँ उनके व्यक्तित्व में, व्यक्तित्व के बारे में
हम्म, हम्म।
लोगों में सुनी जाती हैं।
जी।
साहित्य जगत में कितनी बातें होती हैं।
हम्म, हम्म।
कोई एक जिसको कहते हैं सजीव, माने लिविंग लीजेंड,
हम्म, हम्म।
ऐसा पूरा व्यक्तित्व ऋषि तुल्य निराला जी हैं।
जी। जी बिल्कुल।
कविताएँ हमारे साहित्य में अभी भी निराला की जो कविताएँ हैं अपने विराट स्वरूप के कारण
जी।
एक हिमालय की तरह कि मैंने हिमालय में कितनी गुफाएँ हैं, कितनी नदियाँ हैं, क्या-क्या रहस्य बना हुआ रहता है, उसी तरह से उनकी कविताएँ भी हैं।
बिल्कुल।
एक ज्ञान और वैभव का खजाना है।
हम्म।
तो आप विषय पर आवें।
जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं चाहूँगी कि हम सबसे पहले अपनी उत्साह कविता, यूँ तो हम पहले भी पाठन इसका कर चुके हैं, लेकिन मैं एक बार फिर से चाहूँगी जिन दर्शकों ने नहीं भी देखा है हमारा पिछला कार्यक्रम, आप उन्हें हम पढ़कर सुनाएं इस कविता को।
हम्म। जी। रचना स्वयं रचनाकार के व्यक्तित्व को प्रकट करती है।
दर जी।
तो रचना में आप देखिए बादल पर बातचीत हुई थी इसके अगले अगली कड़ी में, तो उसमें उत्साह कविता का नाम है और बादल इसकी विषय वस्तु है।
जी। हम्म, हम्म।
बादल बादल कैसा है तो ललित है, ललित ललित काले घुघराले बाल कल्पना के से पाले।
जी। हम्म, हम्म।
जैसे बालकों का जब तक मुंडन नहीं होता है तो घुघराले बाल होते हैं, उसी तरह से घुघराले बालों की तरह बादल दिख, घने बादल दिख रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
ललित भी हैं और बाल सुलभ भी हैं।
हम्म, हम्म।
कैसा है कि बाल कल्पना के से पाले, जैसे बालकों में कल्पनाएं पलती हैं उस तरह से ये पले हुए हैं।
हम्म, हम्म।
अब देखिए कोई स्थिर बिंब नहीं होता, जब आकाश में बादल होते हैं तो कभी वो हाथी की तरह दिख सकते हैं, कभी वो घोड़े की तरह दिख सकते हैं, कभी लगेगा कि पहाड़ है, कभी लगेगा कि नदी है।
जी। हम्म, हम्म।
और इसी तरह की ये कविता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के हैं, तो उनके उनकी कविता में जैसे भेड़ बैठे हुए हैं, भेड़ों के गल्ले, भीड़, इस तरह से उन्होंने उन बादलों के विषय में कहा है।
हम्म, हम्म। जी।
तो बादल प्रतिक्षण बदलते हैं और इस तरह बालकों की जो कल्पना है वह भी प्रतिक्षण बदल रही है।
जी जी। हम्म, हम्म। जी।
इसके अलावा बादल में क्या है, उसके भीतर नवजीवन के लिए एक, क्योंकि वर्षा होगी तो नए नए अंकुर, नए नए पौधे उगेंगे।
हम्म, हम्म। फूटेंगे। जी। जी।
और क्या होगा कि उसके भीतर विद्युत है, अग्नि है, तो जितनी संभावनाएं हो सकती हैं बालक के जीवन में वो सब कुछ उसमें निहित है।
जी जी। जी।
और दूसरा क्या करता है वो कि विकल विकल उन मन थे उन मन विश्व के निदाह के सकल जन।
हम्म, हम्म। जी।
गर्मी का दिन होता है ना तो उसको निदात कहते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
तो विश्व का जीवन जो है वो जल रहा है, प्यासा है, अतृप्त है, विकल है, उन्मन है, उदास है।
जी।
उस, अब उस उदासी में किससे आशा होगी? तप्त धारा को जल से फिर शीतल कर दो।
बारिश से, वर्षा से। जी। जी, जी। तपती हुई धरती को वर्षा की बूंदें।
तो एक तरफ़ हाँ एक तरफ़ गरजना है, दूसरी तरफ़ गरजना बरसना है, तीसरी तरफ़ परिणाम निकला, शीतल कर दो, बादल गरजो।
बिल्कुल। जी। हुँ, हुँ। जी, जी।
तो एक उत्साह में क्या क्या हुआ? क्रमशः
जी।
कि वर्षा हुई, धरती उर्वर हुई, वनस्पतियाँ जगी, लोगों की प्यास मुटी।
हुँ, हुँ।
ये उत्साह का मतलब ये नहीं हुआ कि जो किसी स्वदेश्य ना हो, किसी अच्छे काम को न परिणाम दे। उत्साह का मतलब जो इनके यहाँ शब्दों का जो चयन है, निराला जब शब्दों का चयन करते हैं तो बहुत ही सोच समझकर
जी। जी, जी।
तो ये उत्साह जो है सृजनात्मक है, रचनात्मक है।
हुँ, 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 हुँ।
तो इस कविता के बाद दूसरी कविता की ओर हम चलेंगे आज।
हुँ, हुँ। जी, इससे पहले कि हम दूसरी कविता की ओर जाएँ, मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को ये किताब भी दिखाएँ कि इस किस कक्षा के लिए हम ये किताब पढ़ा रहे हैं और ये कविताएँ।
ठीक है। हम्म ये इसका नाम क्षितिज है।
जी।
क्षितिज भाग दो, कक्षा दस अ पाठ्यक्रम, हिंदी की पाठ्य पुस्तक है।
हुँ, हुँ। जी अ, थोड़ा-सा आप इस क अ, अगर अगर इस पुस्तक को यहाँ रखें, तो मुझे लगता है ज़्यादा बेहतर तरीके से दिखाई देगा।
ठीक ठीक बात है। हम्म, तो ये होगा उत्साह, ठीक है, और इसके बाद आपकी ये कविता।
जी। हुँ, हुँ। जी, ये दूसरी कविता हमारी आप मुझे लगता है कि अगर हम इस तरह से दिखाएँगे, तो बेहतर दिखेगी।
हम्म ठीक है।
हम मैं कक्षा की बात कर रही हूँ यहाँ साथ ही कि हम किस कक्षा के लिए इसको पढ़ाते हैं?
ये क्लास दस, क्लास टेंथ है, दसवीं कक्षा है, और उसमें जो मातृभाषा हिंदी के विद्यार्थी हैं उनके लिए है, क्योंकि ये तैयारी चलती है कि इसके बाद एलेवेंथ ट्वेल्थ आएगा, ग्यारहवीं बारहवीं की कक्षाएँ आएँगी, और तब तक हम ये मान के चलते हैं कि विद्यार्थी
हुँ, हुँ। जी। जी। जी, जी। जी। जी, जी, जी। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
स्नातक होने के लिए, ग्रेजुएशन लेवल में जाने के लिए तैयार हो चुका होगा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो हम उतनी तैयारी के लिए इन कविताओं को आ, प्रस्तुत करते हैं।
जी। अ अ, मुझे ये बादल कविता जो उत्साह कविता है अ, बादलों के विषय में आपने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया पर मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी।
जी। जी।
मैं कुछ एक सवाल है मेरे मन में, जिज्ञासाएँ हैं जो मैं जानना चाहूँगी।
हम्म।
बादल को तरह-तरह से यहाँ पर अ, समझाया गया है, तरह-तरह उसके अर्थ बताए गए हैं, तो उन अर्थों को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, बादल एक हमारी काव्य परंपरा में वैदिक काल से लेके आज तक सतत विद्यमान है, और कविता की दुनिया में ही नहीं, मनुष्य के जीवन जगत में भी।
जी। हुँ, हुँ।
बिल्कुल जब जेठ की दोपहरी हो के बाद जब पेड़ पौधे सूख जाते हैं, उसके बाद बरसात का मौसम आता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बरसात के ऋतु में, वर्षा ऋतु में
जी।
एक चीर प्रतीक्षित
हम्म, हम्म।
वर्षा की बूंदों की ये लोगों में कामना होती है और वह कामना अनेक तरह से हमारा समाज मनाता है।
जी। हम्म, हम्म।
तो व्यवहारिक जगत में और काव्य जगत में दोनों जगह कविता ये बादलों पर कविता बाद, बादलों के बारे में गीत ये हमारे लोक से लेकर वेद तक हर जगह प्राप्त होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
इस इस पर कुछ चर्चा मैंने पिछले पिछले एपिसोड में किया था।
जी जी।
जी।
तो क्या कवि इस माध्यम से हमें कुछ संदेश भी देना चाहता है?
बादल का संदेश आप देखिए, ये बादल हमारे लिए मेघदूत बनकर कालिदास में आया हुआ है।
जी।
और मेघदूत एक प्रेमी का संदेश अपने प्रेयसी के लिए, ये तो बाहर दिखाई दे रहा है, लेकिन भारत की अखंडता, यानी रामटेक महाराष्ट्र में है और अलकापुरी जिसकी कल्पना है वो हिमालय में है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
यहाँ से लेके जो पूरे भारत की एक एक दर्शनीय स्थलियाँ,
जी।
वन, पर्वत, खेत, सबका वर्णन कर रहा है।
हम्म हम्म।
और एक समझिए कि जैसे हवाई जहाज़ से, वायुयान से जैसे चित्र खींचा जाता है, उस तरह से उसने एक पूरा यहाँ से वहाँ तक फिल्म की तरह कविता बनाई है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
उसमें नदियाँ बह रही हैं, तो आप एक खंड, अखंड भारत, अखंड संस्कृति का स्वरूप देखती हैं।
बिल्कुल।
तो कवि केवल एक संदेश के लिए कोई कविता नहीं लिखता है, और कविता एक ऐसा संश्लिष्ट ऐसी कला है जिसमें इतिहास से लेकर संस्कृति और संवेदना, जीवन अपना और दूसरे का सब कुछ, इतनी ढेर सारी चीज़ें उस पर परंपराएं, परंपराओं का अनुभव सब कुछ समाहित होता है कि कभी भी हम उसका एक उद्देश्य नहीं बना सकते।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म
फिर भी एक उद्देश्य तो है ही कि अपने भावक को, अपने पाठक को, अपने सांस्कृतिक साहित्यिक संपदा को समृद्ध करता है।
हम्म हम्म। जी जी।
तो हाँ।
जी, बहुत सारे जो है परिवर्तनकारी शब्द यहाँ पर इस्तेमाल हुए हैं जिनसे परिवर्तन लाने की कोशिश की गई है समाज में, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
हम्म। हम्म। जैसे निराला आप जहाँ देखिएगा, नवलय नव ताल छंद नव, हमेशा नवता की बात करते हैं।
जी जी।
तो कोई प्राचीन है, पुराना है और उसको नवता प्रदान करनी है, नया बनाना है, तो वो एक परिवर्तनकारी चेतना ही होगी।
जी। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो बिल्कुल निराला का एक एक सृजन कार्य आप देखेंगे तो सब में एक नौता है, सब में नवीनता है।
जी। जी।
नौता के कवि हैं, निश्चित रूप से जो पुराना है
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
पीछे छूटेगा और नया नए समय में नए ढंग से उठेगा।
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल।
तो इसलिए निराला नौता के कवि हैं ऐसा कहा जाए।
निराला जी बहुत ही निराले भी हैं, ये भी हम कह सकते हैं।
निराले हैं, इसीलिए निराले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए हमने बहुत काफ़ी कुछ जाना अपनी इस कविता उत्साह के बारे में। अब बढ़ते हैं अपनी अगली कविता की तरफ।
जी।
अट नहीं रही है, थोड़ा सा पहले से पढ़कर बताएं और फिर समझाएं।
हम्म। पहले अट नहीं रही है आ, कविता फागुन के संदर्भ में है।
जी जी।
ऋतु परिवर्तन हो गया है और नए नए कोप नई नई कोपलें निकल रही हैं, बसंत का आगमन हो चुका है, ये सब कुछ है, ठीक है।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
निराला स्वयं कहते हैं कि मैं
जी, आप थोड़ा सा हमारे दर्शकों को अगर इसे किताब को अगर दिखाएं हमें ठीक से देख सकेंगे वो दर्शक हमारे।
ठीक है, थोड़ा सा इसको ऊपर करिए।
जी। साथ साथ वो पढ़ भी सकेंगे। जी बताएं।
ठीक है, तो अट नहीं रही है, अट नहीं रही है आभा फागुन की,
हम्म, हम्म।
तन सट नहीं रही है।
जी। हम्म, हम्म।
अब देखिए कि इस पंक्ति में फागुन की आभा,
हम्म, हम्म।
आभा से युक्त तन
जी। प्रकृति की बात हो रही है यहाँ पर।
है ना, प्रकृति की बात हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आभा किसकी है? फागुन की है।
जी।
फागुन की आभा का तन है, लेकिन कैसे लिखा उन्होंने कि आभा फागुन की,
जी।
यहाँ रुकना है, पहुंच देना है, फिर तन सट नहीं रही है,
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, हम्म।
अट नहीं रही है।
जी।
कविता के भीतर जितना कहा गया है ना, उसके भीतर और भीतर और भीतर काव्य की संवेदना, उसका सौंदर्य, उसकी अनुभूतियां भरी पड़ी हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
इसलिए जितना शब्द में बंधा हुआ है उससे और गहरा जाना पड़ेगा। मैं इस रचना प्रक्रिया पर थोड़ी सी थोड़ी सी बात करूंगा।
जी जी जी। बिल्कुल।
मैं इसको पढ़ देता हूँ। कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो, उड़ते उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है, हट नहीं रही है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। नहीं रही है। जी। बिल्कुल।
पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर्में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है।
हम्म, हम्म। पट नहीं रही है। बहुत खूब।
अब देखिए कि आपको किसी एक दृश्य का वर्णन कवि ने नहीं किया, किसी एक या ना ही फागुन के उस वातावरण को
बिल्कुल।
अलग से दिखाया है।
अलग से दिखाया, उसके साथ खड़ा है, उससे संवाद कर रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। और कविता पढ़ते ही समझ में आ जाता है कि फागुन की बात हो रही है।
लेकिन फिर भी हाँ जी, लेकिन फिर भी कह क्या रहा है, अट नहीं रही है, बार बार जैसे अट नहीं रही है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो इसलिए अट नहीं रही है,
क्या, क्या अभिप्राय इससे?
ये एक ये अभिप्राय क्या है और ये रचना प्रक्रिया है जिसको मैं शुरू करता हूँ तुलसी से।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
श्याम गौर किम कहूँ बखानी, गिरा अनयन नयन बिन बानी।
हम्म, हम्म।
ये जो राम लक्ष्मण खड़े हैं, ये सांवले और गोरे,
जी। हम्म, हम्म।
ये इनकी, इनके बारे में मैं क्या कहूँ, कैसे इनका बखान करूँ, कैसे इनका वर्णन करूँ।
हम्म, हम्म। जी।
गिरा अनयन, जो जीभ है जिससे बोल रहा हूँ, वाणी, वाणी में आंखें नहीं हैं,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जो आंखें देख रही हैं उनमें वा, वाणी वाणी नहीं है, वो शब्द शब्द नहीं।
उसे, उसे शब्दों में बयान करना मुश्किल है। जी।
देखिए इसमें क्या कहा है जरा उसको देखिए कि आंखों को जीभ नहीं है, वाणी नहीं है, और वाणी को आंखें नहीं हैं, यानी जो आंखें देख रही हैं, जिस तरह से देख रही हैं, वाणी उसको कह नहीं सकती है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
गिरा अनयन, गिरा में आंखें नहीं हैं और आंखों में वाणी नहीं है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
कहा नहीं जा सकता किन किन शब्दों में वर्णन करूं।
जी।
इस बात को तुलसी ने उस समय कहा।
हम्म, हम्म।
एक जब शब्द नहीं देने की स्थिति होती है, कवि अपने को अनुभव करता है कि मेरे शब्दों में बातें अट नहीं रही हैं, किन शब्दों में कहूँ, किन शब्दों में बताऊं।
जी।
मिथ्या दृष्टांत मध्य भागाम ताम, तुम्हारे इस सौंदर्य को जिस शब्द से भी मैं तौलने की कोशिश करूंगा वह झूठा हो जाएगा, उसमें बात नहीं अटेगी।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
ये काव्य परंपरा के भीतर हजारों वर्ष से अकथ्य, कथ्य माने अकथ्य है, फिर भी मैं कथन कर रहा हूँ, लेकिन मैं इसको वाणी में नहीं बांध सकता हूँ।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
इसको अज्ञेय जी ने बिल्कुल अद्यतन शब्दावली में किस तरह कहा, मैं सभी ओर से खुला हूँ, वन सा वन सा अपने में बंद बंद हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बंद खु वन जो है वो खुला हुआ है चारों तरफ, कोई भी उसकी चार दीवारी नहीं है, और अपने आप में बंद भी है।
हम्म, हम्म। जी।
शब्दों में मेरी समाई नहीं होगी, मैं सन्नाटे का छंद हूँ।
हम्म, हम्म। जी।
शब्दों में मेरी समाई नहीं होगी, अट नहीं रही है।
जी। बिल्कुल।
अरे किसमें और क्या अट नहीं रही है?
हम्म, हम्म। जी।
तो शब्दों में नहीं अट रही है, शब्दों में मेरी समाई नहीं होगी।
बिल्कुल।
वहाँ मेरी लिखा ना, यहाँ पर जो है फागुन है, फागुन की आभा है, फागुन का सौंदर्य है, फागुन की हवाएं हैं और फूल खिले हुए हैं, जो भी मन मस्ती है, मौसम की मस्ती, वह सारी मस्ती अट नहीं रही है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बहुत ज़्यादा है।
कहाँ? शब्दों में।
बिल्कुल, उसकी सुंदरता इतनी है।
हाँ जी, यहाँ कवि कह रहा है कि शब्दों में सम, मेरी समाई नहीं, जो मेरी अनुभूतियां हैं उन शब्दों में नहीं अट रही हैं।
जी।
इसलिए वो कह रहा है कि मैं सन्नाटे का छंद हूँ, मैं बोल तो रहा हूँ, फिर भी एक बहुत बड़ा मौन मेरे भीतर सोया हुआ है, बैठा हुआ है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
निराला के बाद के कवि
जी।
लगभग कुछ समकालीन ही हैं
हम्म, हम्म, हम्म।
अज्ञेय जी,
हम्म, हम्म।
लेकिन बाद में इनकी गणना करते हैं प्रयोगवादी कवि के रूप में।
जी।
प्रगतिवाद के बाद ही एक तरह से इनको ज़्यादा स्थान मिला।
जी, जी।
तो इन्होंने नई भाषा, काव्य भाषा रची कि मैं सन्नाटे का छंद हूँ, शब्दों में मेरी समाई नहीं होगी।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
उनके पूर्व आपने देखा कि निराला ने कहा अट नहीं रही है, जो आभा है, फागुन की आभा, उसकी अनुभूतियां, उसकी थिरकन, उसके भाव, वो शब्दों में अट नहीं रही है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी, मेरी एक जिज्ञासा है यहाँ पर, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं वो पूछूं।
अब जी जी बताएं।
अ, फागुन हमारे जो बारह मास हैं हिंदी हिंदी कैलेंडर के हिसाब से, उसका आखिरी मास है और मैं ये जानना चाहूँगी कि इसकी क्या इतनी खासियत है, क्या विशेषता होती है जो फागुन पर कविता लिखने पर मजबूर हो गए हमारे कवि?
हम्म हम्म। आप एक ऐसे समय में हम्म, आज आज हैं जब पूरे विश्व में पर्यावरण एक विषय बना हुआ है कि प्रकृति के अनुकूल कार्य करेंगे तो प्राकृतिक आपदा नहीं आएगी, अगर हम प्रकृति के प्रतिकूल काम करेंगे तो प्राकृतिक आपदा आएगी।
जी, जी। जी। बिल्कुल।
आज इतना बर्फ गिर रहा है, फिर इससे भी भयानक गर्मी हो रही थी पिछले दिनों देखा आपने, तो पूरे विश्व में आज अरब में बर्फ गिर रहा है, अरब के रेगिस्तान में बर्फ गिर रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
तो पूरी प्रकृति में जो ये भूचाल सा आया हुआ है, चारों तरफ जो एक बेचैनी हुई, वो इसलिए कि जो भी कार्य हुए हैं आधुनिक समय में औद्योगिक क्रांति के बाद जो भौतिक विकास हुआ है वह प्रकृति के विरुद्ध हुआ है।
हम्म, हम्म। जी।
तो प्रकृति में एक इस समय आपदा छाई हुई है।
जी, जी। हम्म, हम्म।
हमारे यहाँ प्रकृति के एक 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 पक्ष को, यानी मान लीजिए कि कौन सा ऋतु है, इस ऋतु में कैसा भोजन होना चाहिए, कैसा वस्त्र होना चाहिए, फिर कैसी कविताएँ होनी चाहिए, कैसा गीत होना चाहिए, उत्सवों से बंधा हुआ भारतीय जीवन है, प्रकृति के तद्रूप।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। जी, उसी के हिसाब से हमारे त्योहार भी होते हैं।
तो जैसे जैसे आप, हाँ जी, तो इसलिए हमने फागुन को कहाँ रखा है, हा?
जी, बिल्कुल। हम्म हम्म। जी।
तो फागुन को क्यों मनाया जाता है? तो अभी आपने देखा कि जाड़े का दिन है,
हम्म हम्म।
पतझार आ गए हैं, पतझड़ है, चारों तरफ पत्तियां गिर गई हैं, वसंत ऋतु आ चुका है, वसंत का आगमन हो गया है, और फागुन चैत का पहला प्रारंभ, चैत के प्रारंभ के पूर्व फागुन महीना है, और ये वर्ष का अंतिम पड़ाव है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। जी। फागुन। जी जी। अं, अंतिम, वहाँ से चैत की शुरुआत हो जाती है।
इसलिए इसलिए आप देखी होंगी गांव से लेके यहाँ हमारे NCERT कैंपस में भी संबत जलाते हैं,
जी। जी जी जी।
यानी होली के पहले एक रात पहले तो सम्मत जलाते हैं, आग जो है लोढ़ी भी बनाई जाती है ना, वैसे ही जो है वो आग सब जलाया जाता है और होली का दहन का दिन है, ठीक है, यानी संबत बीत गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और उसमें ये रहता है कि किसी से भी कोई बैर विरोध झगड़ा कुछ भी हुआ है उस दिन फिर एंड कर जाएगा, उस दिन उसका अंतिम दिन होगा और सब मिलजुल कर आपस में फिर से होली मनाएंगे और पुराने बैर विरोधों को भूल जाएंगे और नए उत्साह से, नए ढंग से, नए वर्ष में हम उपस्थित होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो ये जो हमारे अपने सांस्कृतिक विरासत में जो चीज़ें हैं उसका जनजीवन से और एक तरह से कहे कि सामाजिक मनोविज्ञान से गहरा ताल्लुक है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अब इसकी ऋतुचर्या, ऋतु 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 से जो पक्ष है, जिसको आज आज कहा जा रहा है कि कॉस्मिक ऑर्डर, ब्रह्मांडीय जो चक्र है, इसके तद्रूप होना और उसके अनुशासन को मानना जीवन में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
गर्मी का दिन है तो आप जो है गर्म चीज़ों से बचिए, अगर शरीर में पित्त बढ़ रहा है तो नीम की फुनगियाँ खाइए।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो इस तरह से हमारे जीवनचर्या में जो चीज़ें हैं, कॉस्मिक ऑर्डर है वो ब्रह्मांडीय चक्र के तद्रूप जीवन जीना, ये आज प्रासंगिक हो गया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी। तो फाग फागुन की विशेषता हमारी यही है कि उसमें जो है कलियां, फूल और तरह-तरह की गंध वातावरण में जो है सुगंध जो है फैली हुई होती है और उसी से प्रभावित होकर ये कविता लिखी गई है।
हम्म। बसंत ऋतु का आगमन है। हम्म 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 जी।
जी। तो इससे अगर हम बात करें छायावाद की, बहुत बात होती है जब हम निराला जी की बात करते हैं, तरह तरह से उसको स्पष्ट किया जाता है। आपका क्या कहना है, आप उसे कैसे देखते हैं?
देखिए, छायावाद के बारे में आ, मैंने पहले आ, जो प्रकरण है इसके पहले वाला, इसमें भी मैं हाँ जी हाँ जी तो मैं मैं बोल चुका हूँ, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं
जी। जी, बहुत संक्षिप्त रूप में मैं जानना चाहूँगी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसमें प्रवृत्तियों का, काव्य रचना की प्रवृत्तियों का
जी।
एक समूह है।
हम्म हम्म।
यानी देश आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहा है तो हमारे कवि जो हैं आज़ादी के उस उस प्रेरणा में, उसकी प्रेरणा बने हुए हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
दूसरा, नए समय का आगमन हो चुका है, पूरे विश्व में औद्योगिक क्रांति के बाद आधुनिक युग आ चुका है, उसके अन, उसके अनुसार बनने की यह है
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आवश्यकता है।
हम्म।
तो उसके लिए हम ऐसी सड़ी गली जो परंपराएँ हैं, विकृतियाँ हैं, उनको छोड़कर आगे बढ़ेंगे।
जी।
तो इसके लिए भी तो एक तरह से पूरे परिवर्तन के दौर में छायावाद नई चेतना लेकर हमारे सामने साहित्य में आता है।
जी।
उसको केवल वायवीय या कल्पना, कपोल कल्पना कहना या एक आभास, छाया का आभास कहना, उसको ईसाई परंपरा से जोड़ के देखना या बिल्कुल रोमांटिक कविताओं से जोड़ के देखना, प्रेम, अध्यात्म, रहस्य, यहीं तक सीमित मानना, ये हमारे कई आचार्यों ने रामचंद्र शुक्ल के बाद कई आचार्यों ने इसको इनकार कर दिया।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
नंददुलारे वाजपेयी हुए, चाहे खुद जो है आ, बाद के आचार्य नामवर सिंह जी हुए, चाहे डॉक्टर नगेंद्र हो गए, सबने उसको इनकार किया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
और छायावाद एक सचमुच जीवंत, सक्रिय और आगे आने वाले समय की रचना में सहभागिता करने वाला वा, वाद है।
जी बिल्कुल।
और ये समझ लेना चाहिए कि उस समय छायावाद के कवियों में निराला हैं तो वो प्रगतिवाद तक जाते हैं, उसके बाद भी जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
आने वाले समय का एक बहुत बड़ा गाइडलाइन है, बहुत बड़े मार्गदर्शक हैं।
जी जी जी। जी जी। अ, मैं आपसे यहाँ थोड़ी देर के लिए इजाज़त चाहूँगी। एक सवाल हमारा हम तक पहुँचा है, हमारे एक दर्शक हैं, आपने प्रगतिवाद की बात की है, तो अगर ये सवाल आपको सटीक लगे तो इसका जवाब आप ज़रूर दें। अ, नीरज कुमार हैं, ये कहते हैं कि निराला जी की प्रगतिवादी रचना के बारे में थोड़ा सा कुछ बताएँ।
आ, प्रगतिवादी रचना यूँ समझना चाहिए, जैसे मान लीजिए कि कवि अगर तो, तोड़ती पत्थर की बात कर रहा है, वह आया दो टूक करेजे कलेजे को करता पछताता, तो ये अगर इस पर बात कर रहा है या बाद की उनकी और भी रचनाएँ हैं जो जनपक्षधरता से बिल्कुल समानांतर संवाद करती है,
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो आप इसको प्रगतिवाद के साथ रख सकते हैं और रखा भी गया है इतिहास में।
जी जी जी।
लेकिन इसको आप एक कवि का सामाजिक दायित्व भी मानकर चल सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
यानी अगर आप प्रगतिवाद का आरोप करते हैं तो ये सब प्रगतिवादी कविताएँ हैं।
जी।
जैसे मान लीजिए कि पंत की कविता है, कब जो ग्राम्या है, ग्राम्या की कविताएँ हैं, वो सब लोग पक्ष पक्षधर होती हैं और सब जो हैं वो प्रगतिवाद में आती हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
वैसे ही इनके, इनकी कविताओं में भी जो जन पक्षधरता की, जैसे तोड़ती पत्थर वाला, फिर मान लीजिए वह आता दो टूक कलेजे को करता, तो जहाँ दुख, सामाजिक दुख और उसके लिए एक सामाजिक चेतना, परिवर्तनकारी दिशा दर्शन, अगर ये सब विषय आ रहे हैं तो वो सबको आप प्रगतिवादी कहिए।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अब चूँकि कार्यक्रम के समापन का समय हो चुका है तो हम यहाँ पर विराम लगाएँगे अपनी बातों को।
हम्म,
आज के पठन पाठन के साथ साथ जो हमने सीखने की प्रक्रिया रही है वो भी बहुत अच्छी रही। मैंने भी बहुत कुछ यहाँ पर नया सीखा है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतनी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
दर्शकों, जाने से पहले आपके लिए एक बस छोटा सा काम है। आप अपने विचार, अपनी शिकायतें, अपने सुझाव या अपने प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं हमारी ईमेल आईडी के माध्यम से। नोट कर लीजिए C I E T dot Kishore Manch at the rate Gmail dot com. इसके अलावा कार्यक्रम के अंत में आप स्क्रीन पर हमारे टोल फ्री नंबर्स भी देखेंगे, उन पर उन पर कॉल करके भी आप हमें अपने प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। आइए आपको कल के कार्यक्रम के विषय के बारे में जानकारी दे दें। बाल साहित्य के लिए किताबों को कैसे बनाएं, ये कल का हमारा विषय होगा। अंग्रेजी में इसे कहेंगे how to prepare books for children literature. फिलहाल शालिनी सिंह को दीजिए आज्ञा। नमस्कार, धन्यवाद।